आशा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम पंकज शर्मा है, study mantra के बेहतरीन ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो गाइस फाइनली एक चूरू आ, आपको पता है चूरू भास्कर एक वो है न्यूज़पेपर, उसमें एक न्यूज़ निकल कर आई है। क्या यह है कि चौबीस तारीख, जी हाँ आज की तारीख होगी बाईस, यानी परसों से आपके SSC GD के फॉर्म निकलने शुरू हो जाएंगे, निकल जाएंगे, मतलब भरने शुरू हो जाएंगे। कब होगा एग्जाम आपने ये भी बता रखा है फरवरी मार्च। हालांकि डेट तो पहले, क्रूशियल डेट तो पहले ही आ चुकी है, अखबार के बताने से पहले ही डेट अनाउंस हो रखी है भाई। मार्च में इसका क्या हो जाएगा, जो पेपर फरवरी मार्च में हो जाएगा। इसने वैकेंसी बताई है, वैकेंसी डिटेल कितनी है, चौरासी हज़ार आठ सौ छियासठ। अब आप पूछोगे सर एग्जैक्टली इतनी वैकेंसी आएंगी, तो एग्जैक्टली तो मैं कुछ कह नहीं सकता, एग्जैक्टली तो आपको पता अभी ऑफिशियल नोटिस आने के बाद ही पता लगता है। लेकिन हाँ इतना है कि अस्सी हज़ार के प्लस वैकेंसी रहने की उम्मीद है। इन्होंने क्या बताई है भाई, जो इसकी अंतिम तिथि वो अट्ठाईस दिसंबर होगी, दसवीं इसमें मांगी जाएगी। सबसे ज़्यादा पोस्ट रहेंगी इसके अनुसार तीस हज़ार के सीआरपीएफ के अंदर रहेंगी, बीस हज़ार बीएसएफ के अंदर रहेंगी, आईटीबीपी के अंदर चार हज़ार एक सौ बयालीस या फिर चार हज़ार लगा के चलो, आठ हज़ार SSB के अंदर रहेंगी और सीआईएसएफ इसके अंदर बीस हज़ार वैकेंसी रहने वाली है। और कुछ है भाई, असम राइफल इसके अंदर साढ़े तीन हज़ार वैकेंसी, इसके करीब सैंतीस सौ वैकेंसी रहने वाली है। एज आपकी अठारह से तेईस मांगी जाएगी, दसवीं पास। और आप साइट पे विजिट करोगे SSC जो डॉट नोट इनके ना Website है, वो वहाँ पे आपको क्या मिल जाएगा, नोटिस मिल जाएगा। कब मिलेगा ये, चौबीस तारीख को मिलेगा, क्योंकि चौबीस तारीख को ही नोटिफिकेशन आउट होगा। इन्होंने ये बताया कि ये मेरी अपनी तरफ से न्यूज़ नहीं है भाई, ये चूरू मैंने बताया भास्कर का एक न्यूज़पेपर आउटलेट था, उसके अंदर ये न्यूज़ छपी है कि चौरासी हज़ार आठ सौ छियासठ वैकेंसी आने वाली है चौबीस, यानी कि आज बाईस हुई है, दो दिन के बाद ये वैकेंसीज का एग्जैक्टली आप लोगों को पता लग जाएगा कि इतनी है। मेरे हिसाब से अस्सी हज़ार प्लस रहने वाली है। अब सुनिएगा भाई, क्या भाई SSC GD को लेके हमारा बैच शुरू हो गया है भाई, जिसकी मात्र फीस बारह सौ निन्यानवे रुपये है। इसकी जो वैलिडिटी है ना वो I think एक साल की रहने वाली है, ठीक है, बताइएगा ज़रा, एक साल की इसकी वैलिडिटी रहने वाली है। इसमें सारे के सारे सब्जेक्ट कवर कराए जाएंगे बेस्ट एजुकेटर के द्वारा। इसमें सब्जेक्ट क्या पूछे जाते हैं सर, बीस की इंग्लिश होती है, बीस की हिंदी में से दोनों में से एक कर सकते हो आप। रीजनिंग बीस की होती है, जीके बीस की होती है, मैथ बीस का होता है, ठीक है। डिटेल वीडियो sunil Sir ने बना रखी है, आप जाके चेक कर भी कर सकते हो, ठीक है। हिंदी और इंग्लिश में से आपकी चॉइस होती है, आपको एक करना होता है, टेंशन मत लीजिए। स्टेट वाइज आपकी क्या जाती है, कट ऑफ जाती है, आपको इतना मैं बता देता हूँ। डेली आपको पीडीएफ मिलेंगी भाई, नोट्स मिलेंगे आपको, बेस्ट एजुकेटर अपडेटेड कंटेंट पर आ जाएगा, ठीक है भाई। इस नंबर पे जाके आप विजिट करके हमारी वेबसाइट, मतलब जो भी हमारा ये नंबर है, इस पर जाके आप कॉल कर सकते हो। ग्रुप डी वाले बच्चे नहीं कमेंट करेंगे अब, सुनिएगा। ये जो ग्रुप डी जिसका भी बेकार गया उसके लिए सबसे बढ़िया चांस है SSC GD का। जी हाँ, ग्रुप डी वाले जितने भी बच्चे ने जिसका बेकार चांस गया वो अठारह से तेईस की उम्र में आते हैं, तो उसके लिए बेस्ट चांस क्या है, SSC GD है। इसके लिए जो यूट्यूब पे क्लास है ना वो भी शुरू हो रही है। यूट्यूब पे भी आप लोगों को क्लास मिलेंगी, दिल्ली की दिल्ली यूट्यूब के अंदर क्लासेस मिलेंगी आप लोगों को, ठीक है। वो चाहे मैथ की हो, रीजनिंग की हो, इंग्लिश की हो, हिंदी की हो या जीके की हो, आपको दिल्ली की दिल्ली क्लास मिलेगी। ज़रूर नहीं आप बैच ही खरीदें, अगर आपकी तैयारी अच्छी है तो आप यूट्यूब से भी तैयारी अच्छी कर सकते हो।
कोई ज़रूरी नहीं है बैच आपके लिए मैंडेटरी। हाँ, उन बच्चों के लिए बैच मैंडेटरी हो जाता है जिन बच्चों ने कभी तैयारी नहीं की है। जिन्होंने तैयारी कर ली वो लाइब्रेरी लेके या फिर मतलब यूट्यूब वगैरह से भी अपनी अच्छी तैयारी कर सकते हैं, जिन्होंने एक दो बार इस एग्जाम को फेस किया है। ठीक है, यही छोटी सी न्यूज़ थी, मैंने आप लोगों को बता दिया। आशा करता हूँ ये द्वारा मेरे द्वारा दी गई जानकारी आप लोगों को पसंद आई होगी। आपका अपना ओपिनियन क्या है, आप इस बारे में क्या सोचते हैं, मैं आपकी राय ज़रूर सूचना सुनना चाहूँगा। बाकी चौबीस तारीख को क्लैरिफिकेशन और आ जाएगा कि कितनी वैकेंसीज है। ठीक है, इसके साथ मैं पंकज शर्मा आप लोगों से विदा लेता हूँ। जय हिंद, जय भारत।